6 दिसंबर वो तारीख जिसके नजदीक आते ही कई बड़े नेताओं के नाम तो सामने आते हैं, लेकिन उन हजारों कार सेवकों में से कुछ ऐसे कार सेवक भी हैं जिनको लगभग भुला सा दिया गया है। ऐसे ही एक कार सेवक हैं achal सिंह मीणा, जो bhopal के पास एक गांव में रहते हैं, बेहद गुमनाम सा जीवन ही बिता रहे हैं। ये भी 6 दिसंबर 1992 को Ayodhya में थे, उस स्थल पे थे जहां पर ढांचे को गिराया गया और उसके बाद उसी दौरान ये गंभीर रूप से घायल हुए। शरीर के नीचे का पूरा हिस्सा इनका अब जो है वो काम करना बंद कर चुका है, कमर से नीचे का। और achal इस वक्त हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे। हम सबसे पहले इनसे जानते हैं कि achal ये बताएं उस दिन हुआ क्या था, हम ये जानना चाहेंगे।
6 दिसंबर को, 6 दिसंबर को हम लोग सब पीछे जो मलबा पड़ा हुआ था मंदिर का, उस मलबे से हम गुम्बज पे चढ़े। हम लोग गेती फावड़े से काम कर रहे थे, कुछ और जो हमारे साथी थे वो स्पीड से कर, काम कर रहे थे, वो गुम्बज एकदम गिरी तो उसी के साथ मैं भी गिर पड़ा वो, और मेरे सर में और हाथ पैरों में ये कमर चली गई।
अच्छा, ये बताइए कि उसके बाद से लेकर के आप कैस, कब आपको होश आया, कहाँ आपको पता चला कि आप कहाँ हैं, कैसे पता चला?
मैं, मुझे ये साथियों ने बताया तो ये पहले फैजाबाद में भर्ती गया, इसके बाद गांधी मेडिकल कॉलेज जो लखनऊ के अंदर बताई, फिर वो वहाँ, वहाँ पे होश में आया था मैं, और वहाँ पे पुलिस की कस्टडी में था हम लोग। हम छियालीस सैंतालीस लोग थे, हम पुलिस कस्टडी में थे। इसके बाद यहाँ से हमारी वहाँ से जमात होके हम लोग हमारे ये गांव के लोग लेके आए, एक सीताराम वगैरह, एक अपनी ये गुप्ता राजेंद्र जी गुप्ता, और ये अपने काफ़ी लोग गए थे, ये लोग लेने, लेने गए थे।
तब से ही आप चल फिर नहीं पा रहे उसके बाद से ही?
हाँ, तभी से मैं ये अपना शरीर ये पहले थोड़ा बहुत डंडे से चलता था, अब जो है बिल्कुल भी नहीं चल पाता हूँ मैं, समझ लो घर पे ही पड़ा रहता हूँ, समझ यही हालत में।
तो आपको क्या लगता है कि अब इतने साल हो गए, आपने कार सेवा वहां जाके की, आप गिरे, घायल हुए, शरीर आपका कमर से नीचे काम कर नहीं रहा, लेकिन मंदिर तो अभी भी नहीं बना।
अब उम्मीद तो है कि मंदिर बनेगा, इस समय समय ऐसा आ गया है और बस साधु संत लोग लग, ऐसे लगे हुए हैं और उन्हीं के ऐसे से अब बिना धर्म के तो ये सारा संसार चलेगा अभी नहीं, समझ लो। अगर अपना अपने धर्म की रक्षा नहीं कर पाएंगे तो फिर अपना भी जीना बेकार ही है। क्या है कि अभी जैसा अभी मेरा ये बदन का कोई शर्ट छुड़ा ले और इसके लिए मैं मर, मरने के लिए उतारू हो जाऊंगा। और जो भगवान की मंदिर तोड़ के वो वहाँ जो है ढांचा बना रखा था इन लोगों ने, तो उसमें देख के सब लोग पब्लिक भगड़ भड़क चुकी थी वहाँ पे, समझ लो। ये नेता लोग सब मना कर रहे थे।
नहीं, तो आपको क्या लगता है आपको भुला तो नहीं दिया इन लोगों ने, क्योंकि आप तो, आपने तो अपना सब कुछ बलिदान कर दिया मंदिर, लेकिन तब भी नहीं बना।
भगवान, ये बताते हैं कि भगवान किसी को जितना दुख मिलता है उसको भगवान ही सहयोग करता है। ये बात सत्य मैं अपने आप में देख रहा हूँ। कोई नेता मुझे एक गिलास पानी का सहारा की नहीं कह सकता, लेकिन जिस राम के नाम से मैं गया उसमें विश्वास है वो मेरा पूरा करेगा और कर रहा है। कोई नहीं कह सकता है और सब नेता जानते हैं छोटे से बड़ा। हमारी उमा जी से लेके यहाँ से सब दूर के मतलब बल्कि मैं यहाँ तक कि यहाँ से संसद एक अपने रामानंद जी संसद मुझे जिस से लेके गया था, उस समय का भी मेरे पास अडवाणी जी नहीं मिले तो अडवाणी जी को तत्काल उनने भोगना पड़ा, समझ लो मुझे मुझसे जैसे इनकार किया, उसको उसी समय ही सबक मिल गया।
लेकिन इतने नेता आए उसके बाद से bhopal, कोई आपसे मिलने घर पे आया फिर आपको बुलाया कभी मिलने?
नहीं आया, कोई नहीं आया, कोई नहीं कोई नहीं आता, छोटा से बड़ा कोई ही नहीं आता मेरे पास। और ना मुझे ये लगता कि ठीक है, अगर यह अलग जाते तो मैं किससे कहता?
तो आपको दुख है इस बात का कि आप उस दिन वहां गए थे?
नहीं, दुख नहीं है साहब, उसका दुख होना भी नहीं चाहिए कि भगवान के नाम के पीछे अगर आदमी अपना शरीर, क्या ये तो एक मृतलोक है, शरीर क्या मट्टी के समान ही समझो, ये समझ लो। आप भी अगर अपने कोई चीज आपकी अगर कोई छुड़ा लेगा तो उसके लिए आपको भी जुनून होगा कि ये मेरी जेब में से इसने चीज चीज कैसे छुड़ाई।
अच्छा ये बताइए फिर कि अब आप अब एक बार फिर से जब ये Ayodhya को लेकर के सारी बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू होने वाली है, क्या कहना चाहेंगे आप? आपने इतना सब कुछ न्यौछावर अपना किया प्रधानमंत्री को, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं yogi adityanath, कुछ कहना चाहेंगे उनको आप?
मैं उनसे यही कहना चाहूंगा कि एक अपनी कुर्सी ना देख के भगवान राम की मोदी जी और योगी जी मंदिर बनाए, उसमें उनका जन्म जन्म उसका जीवन सफल होगा। अगर नहीं तो खाली गद्दी के लिए अगर वो बने तो भविष्य में ये मौका उनको कभी भी नहीं मिलेगा, समझ लो। भगवान के लिए, राम के लिए दुनिया ही जो है भज रही है, साधु संत जो लगे हुए हैं वो अपन उनकी शिक्षा पे चलेंगे तो अपन लोगों को भी फायदा है।
ये तो लोकसभा चुनाव जब आएंगे अगले, तो आपको लगता है कि क्या आप वोट देंगे अगर मंदिर नहीं बनता है तो, या फिर और ऐसे तमाम लोग जो उम्मीद लगाए बैठे हैं मंदिर की?
देखो, मैं अपने धर्म के प्रति, जैसे मैं आप आए हो तो मैं आपको नहीं भूलना चाहिए मुझे। आप आए हो, आपने मेरी इज्जत करी तो मैं आपको नहीं भूलूंगा, समझ एक बात है। अब ये पार्टी क्या है कि ये मैं देख रहा हूँ, समझ लो यहाँ इतना जुनून होता था bhopal के अंदर,
अब है,
अब उतना नहीं है कि आप मैं क्या बताऊं। चलते फिरते आपके पैसे छिना लिए जाते थे मेरी आंखों के सामने। मैं दूध का धंधा करता था, आपके दो चार जैसे वो इकट्ठे हो गए तो आपके पैसे छुड़ा लेंगे, वही मानेंगे कि ये देखो ये गलत गलत कर रहे हैं।
लेकिन तो बन क्यों नहीं रहा मंदिर इतने अब तो इतना लंबा अरसा हो गया, लेकिन बन क्यों नहीं रहा, आपको क्या लगता है?
देखो क्या है, मुझे ये लगता है कि जब तक भगवान की मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता, ये बताते बिना वेद जो लिखा है, समय आएगा बनेगा, ऐसा नहीं कि नहीं बनेगा, बनेगा। ये नहीं बनाएंगे कोई भी ऐसा व्यक्ति होगा कि जो कि बनाएगा। पहले तो ये मोदी ऐसा लग रहा है कि मोदी जी जब भी जाएंगे कि मंदिर बन जाएगा तभी जाएंगे।
तो आपको क्या लगता है मोदी जी बनवा पाएंगे? अब तो खत्म होने वाला है पांच साल उनका।
नहीं होने वाला। उनके दिल में ये है कि मैं जाऊं तभी के मंदिर बन जाए, तभी मेरी आत्मा से मुझे ये लग रहा है।
योगी जी बनवा पाएंगे?
योगी जी भी लगे हुए हैं, योगी भी जी भी अपने उस उसमें लगे कि, कि मंदिर तो बने, वो तो काफी कुछ उसके लिए सारा साधु संत लगा हुआ है।
मंदिर बनाने की बात हुई थी Ayodhya में, तो वो मंदिर तो नहीं, लेकिन हाँ एक राम जी की मूर्ति जरूर बन रही है अब।
अब वो भी बन रही है उसके सहारे से समझ लो ram mandir तो बनेगा, अवश्य भगवान बनेगा, अब आएंगे, ऐसी बात नहीं है समझ लो। अब वो टाइम तो लगेगा, टाइम क्या, जैसे अपन लोगों में पांच ही लोगों में अपन जैसे आप कुछ कर अपन में ही एकता नहीं है ना।
जब बन जाता है तो आप जाएंगे देख?
मैं तो वैसे भी जाता, तो थोड़े बहुत चलता, तो मैं तो जब भी बनती तब भी जाता, समझ थोड़ा कमजोर हो गया हूँ, अब इलाज चल रही है, अगर थोड़ा बहुत डंडे मंडे के सहारे अगर बनेगी वो कोई गाड़ी में बिठा के ले जाएगा तो जाऊंगा दर्शन करने, तो जाऊंगा, खैर मंदिर बनेगा तो।
कोई आखिरी कोई बात उनसे कहना चाहेंगे आप, दो शब्द मोदी जी से या योगी जी से मंदिर के लिए?
मैं मोदी जी से यही आशा रखता हूँ कि जीवन में धर्म के प्रति और इस ram mandir के ही वजह मोदी जी भी प्रधानमंत्री बने हैं और योगी भी जी को भी यही विश्वास है हम लोगों का, सारे हिंदुओं का, हिंदू का कि यही लोग मंदिर बना पाएंगे, बाकी कोई नहीं बना पाएगा। ये तो खाली बाकी के लोग अभी तक जो जितना सारी पार्टियां जो है जातिवाद की बात करते हैं, लेकिन मोदी जी ने अभी तक इतना कभी तक ये नहीं सुना कि ये ऐसा है वो ऐसा, समझ लो। धर्म के लिए तो उम्मीद है कि मोदी जी एक बार अपना जो है पूरा ये समय देख के लग रहा है कि मोदी जी मंदिर बनवाएंगे, अवश्य बनवाएंगे।
ये हैं achal सिंह मीणा, उन हजारों कार सेवकों में से एक है ये जो उस दिन Ayodhya में मौजूद थे। आ, फिलहाल जो स्थिति है वो बहुत ज्यादा गंभीर है इनकी, कमर के नीचे का पूरा हिस्सा इनका अब काम करना बंद कर चुका है, लेकिन इन्हें उम्मीद है कि ब-, जिस तरीके से इन्होंने अपना शरीर के कुछ हिस्सों का बलिदान दिया है वहां पे मंदिर के निर्माण को लेकर के, अभी उम्मीद लगा रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी और यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath से कि वो इनकी सुने और इन जैसे हजारों कार सेवक जो कहीं गुमनामी का जीवन बिता रहे हैं इस वक्त देश के अलग-अलग हिस्सों में, इनकी सुनते हुए इनकी इच्छा है कि जल्द से जल्द मंदिर का निर्माण हो। लेकिन अभी ये मामला कोर्ट में विचाराधीन है, कोर्ट का क्या फैसला आएगा उसके ऊपर ही निर्भर करेगा। कैमरामैन राहुल सेचकर के साथ रवीश पाल सिंह, bhopal.